की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास jio की सिम है, ठीक है, कोई भी ब्रांड का मोबाइल हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपकी जो सिम है वो jio की होनी चाहिए और उसमें नेटवर्क प्रॉब्लम आ रही है, इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है और स्लो चलता है आपका नेट वगैरह, तो ऐसे में आपको क्या करना है इसकी वीडियो में मैं वही आपको बताने वाला हूँ। एक सेटिंग आपको बताऊँगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहेगा, जिससे आपके नेटवर्क और इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना है। उसके लिए jio की सिम आपके पास है तो आपको सबसे पहले तो सेटिंग्स में आ जाना है। एंड्रॉयड मोबाइल होगा आपके पास, सेटिंग में आप जैसे आ जाएंगे आपको यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क देखने को मिलेगा, मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक कर लीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है एक्सेस पॉइंट नेम, मतलब A P N। A P N पर आपको क्लिक करना है। ये ए पी एन सेटिंग आपकी यहाँ पर सेलेक्ट होगी। आपको क्या करना है, नीचे रीसेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, रीसेट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस सेटिंग को आपको रीसेट कर लेना है। देख सकते हैं मैंने रीसेट कर ली है, रीसेट। अब रीसेट करने के बाद न्यू ए पी एन साइड में लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको क्या क्या सेटिंग्स करनी है वो आप जान लीजिए। सबसे पहले है नेम। नेम में आपको क्या डालना है वो जान लीजिए। यहाँ पर आपको लिखना है jio, यहाँ पर लिखना है jio रिलायंस, देख लीजिए कुछ इस तरह से। सो गाइज आपको यहाँ पर लिखना है jio, और याद रखिए jio में आपका जे बड़ा होगा और आई ओ jio, स्पेस के बाद आर बड़ा और उसके बाद लिखना है R E L I Reliance. आपको ये लिखना है और ओके कर देना है। नेम की सेटिंग आपकी हो गई है। उसके बाद A P N, A P N में आपको लिखना है jio. यहाँ पर आपको सभी लेटर्स छोटे रखने हैं, इंटरनेट, ठीक है, तो यहाँ पर इंटरनेट कर लेते हैं, jio इंटरनेट कर दिया है, यहाँ पर ओके कर देते हैं, स्पेस देना है यहाँ भी आपको। और उसके बाद आपको पोर्ट देखने को मिलेगा, पोर्ट पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर लिखना है आपको एट ज़ीरो एट ज़ीरो और ओके कर देना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सर्वर, सर्वर में आपको क्लिक करना है, यहाँ पर लिखना है W W W dot Google dot com, तो ये आपको लिख के ओके कर देना है। यहाँ तक आपकी सेटिंग हो गई है गाइज। उसके बाद आपको सर्च करना है ऑथेंटिकेशन टाइप। ऑथेंटिकेशन टाइप आपको नीचे भी देखने को मिल जाएगा, ये रहा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है ऑथेंटिकेशन टाइप पर। उसके बाद आपको यहाँ पर पी ए पी देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर वैसे तो चार ऑप्शन है, पी ए पी सेलेक्ट करिए, ओके कर दीजिए। देन उसके बाद नीचे आइए, ए पी एन टाइप है, इसको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट कर लीजिए। ए पी एन टाइप इस पर क्लिक करके रुकिए, ए पी एन टाइप है यहाँ पर डिफ़ॉल्ट, यहाँ पर आप लिख दीजिए, तो लिख देते हैं डी ई एफ डिफ़ॉल्ट लिख के ओके कर दीजिए। ये आपको कर देना है। एपीएन प्रोटोकॉल, यहाँ पर एपीएन प्रोटोकॉल आपको यहाँ पर सर्च करना है और ये जो A P V four, A P V six है, इस सेटिंग को ही आपको रहने देना है। अगर आपकी ए पी वी सिक्स होगी या ए पी वी फोर होगी तो आपको यहाँ पर लास्ट वाला ए पी वी फोर और A P V six select कर लेना है। देन उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको बेरेट देखने को मिल रहा है, यहाँ पर इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको नीचे आना है। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से सभी को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सिलेक्ट ऑल, सभी को सिलेक्ट कर लेना है, जितने भी हैं आपको देख सकते हैं कुछ इस तरह से। किसी सिंगल को चूज़ नहीं करना है गाइस, जितने भी हैं आपको सभी को सिलेक्ट करना और ओके कर देना है। ये आप देख सकते हैं बैरियर आपकी हो गई है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, मोर पर क्लिक करना है और इस सेटिंग को, एपीएन सेटिंग को सेव कर लेना है। आपकी एपीएन सेटिंग सेव हो चुकी है और इसको यहाँ से सिलेक्ट करिए। अब आपका इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, वो सॉल्व हो जाएगी ओनली jio की सिम में गाइस। इस बात का आपको ध्यान रखना, अगर आपकी jio की सिम है तो यहाँ पर एपीएन सेटिंग आपकी हो गई है, इंटरनेट बहुत तेज़ चलने लगेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको इंटरनेट से रिलेटेड भी प्रॉब्लम होती है आपकी jio की सिम में, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, take care, love you all.